Hi friends, this is Sudhindra sir from PlayerOfNumbers YouTube channel. Friends, simplification के पार्ट 8 में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको कुछ और क्वेश्चंस की शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगा। आज के वीडियो में मैं आपके लिए कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेकर आया हूं जो बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और ये आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप SSC CGL, SSC NTPC, SSC MTS या फिर BANK या RAILWAY का एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। पहले हम लोग बेसिक क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चंस लेकर के आगे बढ़ेंगे, फिर उसके बाद हार्ड क्वेश्चंस भी करने वाले हैं जो एग्जाम्स में बार-बार पूछे गए हैं। Simplification short trick पार्ट 8। अगर दोस्तों अभी तक आपने पार्ट 1 से लेकर के पार्ट 7 तक की वीडियो नहीं देखी है, जिसमें मैंने कमाल की ट्रिक सिखाई है, एक बेसिक टॉपिक लेकर के कमाल कमाल की ट्रिक बनाई है, अगर आपने वो सारी वीडियो अभी तक आपने नहीं देखी है तो उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको सीधे प्लेलिस्ट सेक्शन में जाना है और simplification पर क्लिक करके सारी वीडियोस को देखना है, जिससे आपकी कैलकुलेशन की स्पीड और भी इंक्रीज हो जाएगी दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पार्ट 8। यहाँ पर एक सिंपल सा क्वेश्चन दिया गया है, P divided by Q divided by R divided by S। अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है दोस्तों आपके एग्जाम में तो आपको क्या करना है, पहला वाला जो टर्म है उसको एज इट इज लिखना है। यहाँ पे क्या है, P है, तो P को मैं एज इट इज लिखूंगा। उसके बाद अपॉन की साइन डालनी है। अपॉन की साइन डालने के बाद कितने टर्म्स की डिवाइड वाली साइन दी हुई है, यहाँ पे डिवाइड की साइन है, यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, मतलब यहाँ पे Q है तो आपको यहाँ पे Q लिखना है, और इसमें भी डिवाइड की साइन है, इसमें भी डिवाइड की साइन है, मतलब यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करो, यहाँ पे R लिखो, देन अगेन मल्टीप्लीकेशन, यहाँ पे S लिख दो, आपका आंसर आ गया। तो अगर ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो उसका आंसर क्या होगा दोस्तों, P upon Q into R into S। Q into R into S क्या हुआ, क्योंकि तीनों में डिवाइड की साइन थी और मैं इसको अगर सॉल्व करूंगा तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, रेसिप्रोकल होने से डिवाइड की साइन मल्टीप्लीकेशन में चेंज हो जाती है, जिससे यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन आ गया। चलिए यहाँ पर एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको भी हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन दिया है nine divided by three divided by three divided by three into three. तो इसको भी वैसे ही सॉल्व करेंगे दोस्तों। यहाँ पे 9 दिया है तो 9 लिखना है, अपॉन करना है, डिवाइड की साइन कहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, मतलब कितने टर्म हुए, 1 2 3, तो यहाँ पे 3 आ जाएगा दोस्तों, इंटू थ्री इंटू थ्री आ गया। और अगेन क्या दिया है, इंटू थ्री दिया है, तो इसको एज इट इज यहाँ पे इंटू थ्री करके लिख दो। थ्री थ्री जा नाइन, मतलब ये थ्री थ्री से ये नाइन कैंसिल हो गया, थ्री थ्री जा ये भी कैंसिल हो गया, थ्री वन जा थ्री हो जाएगा। तो मतलब यहाँ पे आंसर मुझे क्या मिल रहा है, यहाँ पे आंसर मुझे मिल रहा है 1। ये मेरा आंसर हो गया फ्रेंड। ऐसे ही आपको आंसर फाइंड करना है। ये तो हो गया बेसिक क्वेश्चन, ये सिंपल से क्वेश्चन हो गया। अब हम लोग हार्ड क्वेश्चन करेंगे जो एग्जाम में पूछे गए हैं। फ्रेंड्स अभी आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है ninety nine forty one upon forty seven into forty seven. इसका मुझे आंसर फाइंड करना है दोस्तों। तो इसके मैं दो मेथड बताऊंगा, पहला तो जो सिंपल मेथड है और दूसरी शॉर्ट ट्रिक। शॉर्ट ट्रिक से कैसे ये वाले क्वेश्चन का सेकंड में हम लोग आंसर फाइंड करेंगे वो भी मैं बताऊंगा, बट हम लोग उसके पहले बेसिक मेथड से इसको सॉल्व करेंगे। बेसिक मेथड से सॉल्व करने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे जो मिक्स फ्रैक्शन दिया है इसको हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं।
मैंने simplification के पार्ट थ्री वीडियो में दोस्तों ये भी बताया है कि फ्रैक्शन वाले सम को कैसे सॉल्व करना है, मिक्स फ्रैक्शन को कैसे कन्वर्ट करना है फ्रैक्शन में, तो वो वीडियो भी आप देख लेना, उससे आपको जो है आइडिया मिल जाएगा कैसे मिक्स फ्रैक्शन को हमको सॉल्व करना रहता है। तो यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे दिया है ninety nine forty one upon forty seven. तो अगर मैं पहले इसको सॉल्व करूंगा ये हो जाएगा 99 प्लस 41 अपॉन क्या हो जाएगा फ्रेंड, 47 हो जाएगा। और क्या दिया है यहाँ पे, इंटू 47 दिया है। ब्रैकेट क्यों लगाया दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे दो टर्म हो गया। अगर किसी भी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के बीच में प्लस या माइनस की साइन आती है तो वो उसको टर्म्स में डिवाइड करती है, ना कि मल्टीप्लीकेशन एंड डिवीजन। तो यहाँ पे प्लस की साइन आ गई, इसकी वजह से ब्रैकेट लगा क्योंकि ये दो टर्म हो गया और दोनों टर्म से क्या होगा, 47 मल्टीप्लाई हो गया। तो अगर मैं ब्रैकेट ओपन करूंगा ये हो जाएगा 99 इंटू 47 प्लस क्या हो जाएगा फ्रेंड, प्लस हो जाएगा 41 अपॉन 47 इंटू क्या होगा, 47 होगा, क्योंकि दोनों टर्म था, दोनों टर्म से मैंने क्या किया, 47 को मल्टीप्लाई कर दिया। तो अगर मैं 99 इंटू 47 करूंगा, 99 इंटू 47 करने की मल्टीप्लीकेशन करने की भी शॉर्ट ट्रिक की वीडियो मैंने बना रखी है दोस्तों, वो वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन की कैलकुलेशन शॉर्ट ट्रिक में मिल जाएगा। उसमें मैंने multiplication, division, addition and subtraction सबकी शॉर्ट ट्रिक सिखाई है और बेसिक मेथड भी सिखाया है, कैसे शॉर्ट ट्रिक अप्लाई करके हम लोग फटाफट मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, वो सारी ट्रिक मैंने बताई है दोस्तों। तो वो भी वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी। तो इसका हम लोग मल्टीप्लीकेशन करते हैं। यहाँ पे क्या दिया है, 99 इंटू 47 दिया है। तो इसका मल्टीप्लाई करने का एक बेसिक रूल तो ये होता है कि अगर 99 से मैं किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई कर रहा हूं तो इसका मतलब क्या है, जो दूसरा वाला नंबर है उसको 100 से मल्टीप्लाई कर दो। तो अगर मैं इसको 100 से मल्टीप्लाई करूंगा ये हो जाएगा 4700, क्योंकि 100 से मल्टीप्लाई किया इसलिए दो जीरो आ गया। उसके बाद हम लोग यहाँ पे 99 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इसलिए मैं क्या करूंगा 47 को इसमें से माइनस कर दूंगा। अगर मैं 4700 में से 47 को माइनस करता हूं फ्रेंड तो मुझे क्या मिलेगा, मुझे मिल जाएगा 4653। ये आ गया मेरा मल्टीप्लीकेशन दोस्तों। इतनी कमाल की ट्रिक है मल्टीप्लीकेशन फाइंड करने की। अगर हम लोग बेसिक मेथड करके मल्टीप्लाई करते तो कितना टाइम लग जाता। तो यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन मुझे क्या मिला, मल्टीप्लीकेशन मुझे मिल गया 4653, 47 47 कैंसिल हो गया, प्लस क्या बच रहा है यहाँ पे 41 बच रहा है। और अगर मैं इसको ऐड करूंगा तो मुझे मिलेगा 4694। ये मेरा आंसर आ गया। ये भी बेसिक मेथड का यूज करके आया है दोस्तों, उसमें भी मैंने थोड़ी सी यहाँ पे शॉर्ट ट्रिक यूज की है। बट अभी मैं जो आपको शॉर्ट ट्रिक सिखाऊंगा ये और भी कमाल का ट्रिक है दोस्तों, इससे और भी कम टाइम में हम लोग आंसर फाइंड कर सकते हैं दोस्तों। ज्यादा से ज्यादा 5 सेकंड लगेंगे आपको आंसर फाइंड करने में। देख लेना, आपके सामने अभी मैं करके आपको दिखाऊंगा। तो चलिए दोस्तों अभी हम लोग सीखते हैं शॉर्ट ट्रिक। शॉर्ट ट्रिक कैसे अप्लाई करना है उसके रूल मैं आपको बता देता हूं, उसके लिए कौन से कंडीशंस को आपको फॉलो करना है वो भी मैं आपको समझाता हूं। उसके लिए रूल क्या है दोस्तों, अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो आपको क्या देखना है, आपको देखना है कि यहाँ पे जो डिनोमिनेटर में टर्म है वही टर्म मल्टीप्लीकेशन में भी होना चाहिए। अगर यहाँ पे 47 है तो यहाँ पे अगर 47 रहेगा तो ही ये ट्रिक काम करेगी दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे 47 है, यहाँ पे भी 47 है, मतलब ये ट्रिक कभी काम करती है जब डिनोमिनेटर वाला नंबर मल्टीप्लीकेशन वाले नंबर्स के साथ मैच करता है, दोनों इक्वल नंबर अगर रहेंगे तो भी ये ट्रिक काम करेगी दोस्तों। तो यहाँ पे 47 है और यहाँ पे भी 47 है, तो मैं यहाँ पे ट्रिक अप्लाई करूंगा। और ट्रिक कैसे अप्लाई करना है फ्रेंड वो मैं आपको बताता हूँ। अगर यहाँ पे दोनों सेम नंबर मिल गए तो आपको क्या करना है, 47 को लिख देना है एज इट इज। 47 लिखने के बाद यहाँ पे देखना है कौन सा नंबर है, यहाँ पे क्या है 99 है।
अगर 99 है मतलब आपको क्या करना है, टू जीरो लगाना है इसमें। अगर 999 रहता तो मैं तीन जीरो लगाता, अगर 9999 रहता तो मैं यहाँ पे क्या करता, चार जीरो लगा देता। मतलब इसमें जितने डिजिट रहेंगे उतने जीरो आपको लगा देने हैं। उसके बाद क्या करना है, ये तो अपना हो गया स्टेप वन। स्टेप टू में क्या करना है आपको, स्टेप टू में आपको इन दोनों के बीच का डिफरेंस फाइंड करना है। 41 एंड 47 के बीच का डिफरेंस आपको फाइंड करना है दोस्तों। इसके बीच का डिफरेंस कितना होगा, 6 का होगा। मुझे भी पता है, आपको भी पता होगा, 41 प्लस 6 क्या होता है, 47 होता है। अब ये 41 एंड 47 के बीच का जो डिफरेंस था उसको मैंने यहाँ पे लिख दिया। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, 4700 में से आपको क्या करना है, 6 को सब्ट्रैक्ट करना है। अगर मैं सब्ट्रैक्ट करूंगा दोस्तों तो मुझे मिल जाएगा 4694। ये मेरा आंसर आ गया दोस्तों। ये है शॉर्ट ट्रिक। शॉर्ट ट्रिक का कमाल देखो दोस्तों, सिर्फ दो स्टेप में मुझे आंसर मिल गया और कितने कम टाइम में मुझे आंसर मिला है। चलिए एक और क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करते हैं और अपने कॉन्सेप्ट को और भी स्ट्रॉन्ग करते हैं। फ्रेंड्स आपके सामने क्वेश्चन दिया गया है 999 45 अपॉन 46 इंटू 46। यहाँ पे भी हम लोग शॉर्ट ट्रिक अप्लाई करेंगे दोस्तों। तो उसके लिए रूल क्या कहता है कि जो डिनोमिनेटर वाला टर्म है मल्टीप्लीकेशन वाले टर्म के साथ सेम होना चाहिए। मतलब यहाँ पे 46 है और यहाँ पे भी क्या है 46 है, मतलब एक टर्म मुझे यहाँ पे सेम मिल गया तो हम लोग यहाँ पे अपना शॉर्ट ट्रिक जो है अप्लाई कर सकते हैं। शॉर्ट ट्रिक अप्लाई करने का रूल क्या है दोस्तों, 46 को एज इट इज लिखना है। मैंने यहाँ पे 46 को लिख दिया। उसके बाद 999 दिया है, मतलब कितने डिजिट है यहाँ पे 1 2 3, तो आपको क्या करना है, 3 जीरोस लगाने हैं। 3 जीरोस लगाने के बाद दोस्तों ये वाले टर्म के बीच में आपको डिफरेंस देखना है, कितने का डिफरेंस है, कितने का डिफरेंस है, 1 का डिफरेंस है। तो आपको क्या करना है, 1 को सब्ट्रैक्ट कर देना है, किसमें से, 46,000 में से। अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा दोस्तों तो मुझे क्या मिलेगा यहाँ पे, अगर मैं इसको सब्ट्रैक्ट करूंगा दोस्तों तो मुझे मिल जाएगा 45,999। ये मेरा आंसर आ गया दोस्तों। ऐसे ही आपको आंसर फाइंड करना है। इतने बड़े नंबर की इतनी जल्दी हमने आंसर फाइंड कर लिया। चलिए कुछ और क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और अपने कॉन्सेप्ट को और भी मजबूत करते हैं। ऐसे ही फ्रेंड मेरे पास और भी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का कलेक्शन है जो हम लोग अगले पार्ट में सॉल्व करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने फ्रेंड जिनको इस वीडियो से हेल्प हो सकती है उनको शेयर करें। फ्रेंड टिप्स एंड ट्रिक्स के ऊपर ऐसे मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, वो सारी वीडियो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में मिल जाएगी। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और maths को प्रैक्टिस करते रहिए। जय हिंद।